Hello everyone, welcome to make dream career. आज हम लोग class eight J C R T English book का unit three A Kali and the rat snake का क्वेश्चन एंड आंसर डिस्कस करेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। कॉम्प्रिहेंशन चेक वन का फर्स्ट क्वेश्चन है, how much did the snake cooperative pay for each poisonous snake. जो स्नैक कोऑपरेटिव रहता है वो प्रत्येक जहरीली सांपों के लिए कितना रुपया पे करता था? तो इसका आंसर हो जाएगा the snake cooperative paid rupees one hundred fifty for each poisonous snake. जो स्नैक कोऑपरेटिव था वो प्रत्येक जहरीली सांपों के लिए एक सौ पचास रुपया पे करता था। यहाँ पे पेड है वो पे का वर्ब सेकंड फॉर्म है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, when had Kali joined school. Kali school कब ज्वाइन किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा it's been two months since Kali joined school. यह दो महीने हो गए थे जब काली ने स्कूल ज्वाइन किया। तीसरा क्वेश्चन देखते हैं, what had Kali brought for lunch. का, काली है सो लंच के लिए क्या लेकर गया था? यहाँ पे जो ब्राउट है वो वर्ब का थर्ड फॉर्म है। ब्राउट का वर्ब सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म सेम होता है। ब्राउट का मतलब होगा लाया। तो क्वेश्चन पूछ रहा, बोल रहा है कि काली जो है वो लंच में क्या लेकर गया था? तो इसका आंसर हो जाएगा Kali had brought fried termites for lunch. Kali fried termites लेकर लेकर गया था लंच में। फ्राइड टर्माइट्स और भूंजा हुआ दीमक, जो दीमक होता है उसको फ्राई करके लेकर गया था काली। अब हम लोग कॉम्प्रिहेंशन चेक टू का क्वेश्चन देखेंगे। तो इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, why were the children in the class shouting for help. यहाँ पे शाउटिंग का मतलब होता है चिल्लाना। यहाँ पे क्वेश्चन बोल रहा है कि क्यों जो बच्चे होते हैं वो क्लास में हेल्प हेल्प चिल्ला रहे होते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा a large rat snake came on the roof of classroom so the children in the class shouting for help. एक बड़ा सा धमनवा सांप क्लासरूम के छत पे आ गया था रूफ में, इसलिए जो बच्चे थे वो चिल्ला रहे थे, हेल्प हेल्प चिल्ला रहे थे कि कोई मदद करो। अब दूसरा क्वेश्चन है, who was who was sitting on the desk. कौन डेस्क पर बैठा था? इसका आंसर है the teacher was sitting on the desk. जो शिक्षक थे वो डेस्क पर बैठे हुए थे।
तीसरा क्वेश्चन है, for whom were the children clapping and cheering. किसके लिए जो बच्चे हैं वो क्लैपिंग कर रहे थे, तालियां बजा रहे थे और चीयरिंग कर रहे थे, यानी कि तारीफ कर रहे थे, उसका खुशियाँ मना रहे थे। तो इसका आंसर है the children were clapping and cheering for Kali. जो बच्चे थे वो काली के लिए तालियां बजा रहे थे, उसको अप्रिसिएट कर रहे थे और उसका तारीफ कर रहे थे। अब हम लोग का टेक्स्ट क्वेश्चन आ गया है। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, read the story carefully and complete the following sentences. Story को ध्यानपूर्वक पढ़िए और ये जो सेंटेंसेस दिया हुआ है इसको कंप्लीट करिए। तो इस स्टोरी का कंप्लीट वीडियो इस चैनल पे अवेलेबल है, आप जाकर चेक कर सकते हैं। अब यहाँ पे जो ब्लू कलर से लिखा हुआ है ये सेंटेंस का आगे यानी कि आंसर लिखा हुआ है, और जो ब्लैक कलर में लिखा हुआ है ये क्वेश्चन में है। तो इसमें फर्स्ट है, on the first day of school, school के पहले दिन पर each student had to stand up and tell three things. प्रत्येक बच्चा को खड़ा होना था और तीन बातें कहना था। क्या, कौन सी तीन बातें? तो पहला है हिज और हर नेम, उसका या उसकी नाम, the name of the village, गांव का नाम, and what their father did, और उनके पिताजी क्या करते हैं वो। इसमें दूसरा है the rat snake was wrapped around the palmyra beam on the roof. जो rat snake है, धमनवा सांप था, वो पल, पलमायरा बीम में लिपट गया था रूफ पर, जो छत पर। ये पलमायरा बीम क्या होता है? तो जो तार या फिर खजूर का जो पेड़ होता है उसको हम लोग पलमायरा ट्री कहते हैं। तो उसका जो बड़ा सा जो लकड़ी होता है उसको हम लोग पलमायरा बीम कहते हैं। नेक्स्ट है Kali's father said that sometimes snakes smelled humans and mistook them for rats. Kali के पिता कहा करते थे कि कभी कभार जो स्नैक होते हैं वो इंसानों को है सो सूंघ लेते हैं और उन्हें गलतफहमी हो जाती है और वो उन्हें रैट समझ लेते हैं, चूहा समझ लेते हैं। फोर्थ क्वेश्चन है हम लोग का, and the children and the children started quarrelling about whom Kali would sit next to. और जो बच्चे हैं वो एक दूसरे से झ-, झगड़ने लगे, लड़ाई करने लगे कि किसके पास जो काली है वो अगली बार से किसके पास बैठेगा। तो वो क्वेश्चन कंप्लीट हो गया है। अब हम लोग आगे देखते हैं। यहाँ पे है state whether the following sentences are true और फॉल्स। यहाँ पे कुछ सेंटेंसेस दिए हुए हैं, इसको बताना है कि कौन सा ट्रू है कौन सा फॉल्स है। तो फर्स्ट है the English teacher threw Kali out of the class. जो इंग्लिश टीचर थे वो काली को क्लास से बाहर निकाल दिए थे। थ्रू का मतलब होता है बाहर निकालना, तो नहीं, ये फॉल्स है।
नेक्स्ट है Kali lived in Kanathur village. Kali है सो कनाथुर विलेज में रहता था, तो यस ये सही है, ये ट्रू है। Next, Kali was first afraid to catch the rat snake. Kali है सो पहली बार धमनवा सांप को पकड़ने में डर रहा था, तो यस ये भी ट्रू है। नेक्स्ट है the children ran in all direction to bring a rope. जो बच्चे थे वो अलग-अलग डायरेक्शन में एक रस्सी लाने के लिए भागे थे, तो नहीं, ये फॉल्स है। बच्चे जो थे अलग-अलग डायरेक्शन में भागे तो थे, लेकिन रस्सी लाने के लिए नहीं, एक बैग लाने के लिए। नेक्स्ट है everyone was clapping and cheering for Kali. हर कोई है सो, अ, काली के लिए तालियां बजा रहा था, उसकी तारीफ़ें कर रहा था, तो ये भी ट्रू है। अब ये जो क्वेश्चन दिया हुआ है लॉन्ग क्वेश्चन आंसर, इसका आंसर हम लोग देखते हैं। इसमें जो फर्स्ट क्वेश्चन है आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस, इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है what did Kali's father do for living. Kali के पिता अपना घर चलाने के लिए, रहने के लिए क्या करते थे? तो इसका आंसर है Kali's father caught snake for living. Kali के पिता सांप पकड़ते थे अपना जीवन यापन करने के लिए, रहने के लिए। काउट जो यहाँ पे है, काउट यहाँ पे कैच का वर्ब सेकंड फॉर्म है। कैच का मतलब होता है पकड़ना, काउट का मतलब पकड़ते थे या पकड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन है why did Kali hate going to school. क्यों काली जो है वो स्कूल जाने से नफरत करता था? तो इसका आंसर है Kali had no friends in his school and the children treats him like he was weird, so Kali hate going to school. Kali का स्कूल में कोई भी दोस्त नहीं था and the children treats him like he was weird, और जो बच्चे थे वो उसे ऐसा फील कराते थे, उसके साथ ऐसा व्यवहार करते थे जैसे कि उसे लगता था कि वो बहुत वियर्ड है, अजीब है। So Kali hate going to school, इसलिए काली स्कूल जाने से नफरत करता था। थर्ड क्वेश्चन है where did Kali sit during break time and why. Kali है सो ब्रेक के समय में, जो लंच का समय होता है उस समय कहाँ बैठता था और क्यों? तो इसका आंसर है Kali sat on the wall far away from others during break time. Kali जो है वो दीवारों की तरफ बैठता था। सैट यहाँ पे सीट का वर्ब सेकंड फॉर्म है। सीट होता है, सीट का मतलब होता है बैठना, सैट मतलब बैठता था या बैठा। फार अवे फ्रॉम अदर्स, दूसरों से काफ़ी दूर। फार जो है वो काफ़ी दूर के लिए ऐसे दिखाया, यूज़ किया जाता है। The others sorry during break time, जो लंच के समय जो काली है वो दीवारों की तरफ बैठता था और बाकी सारे बच्चों से काफ़ी दूर। He brought fried termites so he felt embarrassed, क्योंकि बिकॉज क्योंकि वह जो है वो फ्राइड टर्माइट्स लेकर आया था, इसलिए उसे एम्बेरस्ड मतलब उसको है सो ख़राब फील हो रहा था, एम्बेरस्ड जैसा लग रहा था, क्योंकि वो भूंजा हुआ टर्माइट्स लेकर आया था। कोई देखता तो क्या बोलता कि अरे ये तो ये खाता है, इसीलिए उसको है सो ख़राब लग रहा था, शर्म आ रहा था। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, how did the rat snake come into the classroom? कैसे धमनवा सांप क्लासरूम में आ गया था? तो इसका आंसर है the rat snake must have smelled rats on the roof tiles. जो rat snake था, धमनवा सांप था, वो ज़रूर ही चूहों को स्मेल किया होगा छत के टाइल्स पे, एंड कम आफ्टर देम, और उसके पीछे पीछे आ गया। By mistake it had taken the wrong turn and come into the class, और गलती से उसने गलत डायरेक्शन में मुड़ गया और वह क्लास में आ गया, और वह क्लास में आ गया होगा। नेक्स्ट है, what did Kali plan to do with the snake? Kali ने सांप के लिए क्या प्लान किया था? काली, इसका आंसर है Kali plan to all wrapped up in, एक मिनट यहाँ पे ये नहीं होगा। Kali plan to all wrap the snake and put it in the bag and sold in Vandalur zoo. Kali ने ये प्लान किया कि वह सांप को है सो रैप करके लिपट करके उसको बैग में डाल देगा और उसको वेंडालूर जू में जा कर के बेच देगा। अब हम लोग यहाँ तक कंप्लीट, एक मिनट, हम लोग यहाँ तक कंप्लीट कर चुके हैं। अब आगे देखते हैं। Read the following sentences and arrange them according to sequence of the story. यहाँ पे कुछ सेंटेंस दिए हुए हैं, इसको हम लोग को रीड करना है और जै-, जैसा स्टोरी में बताया गया है उसी अकॉर्डिंग हम लोग को अरेंज करना है। तो ये काफ़ी इजी है, यहाँ पे लिखा हुआ भी है। हम लोग आगे बढ़ते हैं।
Kali's father was a snake catcher. Kali के पिता सांप पकड़ते थे। A snake catcher is a person who catches snakes. Snake catcher एक ऐसे इंसान होता है जो सांपों को पकड़ता है। Can you match these persons with their jobs? क्या आप इन लोगों को उनके काम के अकॉर्डिंग मैच कर सकते हैं? तो देखते हैं फर्स्ट क्या है, फार्मर। तो फार्मर का काम क्या होता है? बीजों को उगाना, फसल को उगाना। तो इसका हो जाएगा one who grows grows crops in the field, वह जो क्रॉप्स को यानी कि अनाज को अपने खेतों में उगाता है। क्रॉप्स का मतलब होता है अनाज। नेक्स्ट है वेटनरी डॉक्टर। वेटनरी डॉक्टर को हम लोग जानवर का डॉक्टर भी बोलते हैं। तो one who treats sick animals, वह जो बीमार जानवरों को ट्रीट करता है, इलाज करता है। नेक्स्ट है फ्लोरिस्ट, जिसको हम लोग हिंदी में माली के नाम से भी जानते हैं। तो वन हू सेल्स फ्लावर, वह जो फूलों को बेचता है उसे हम लोग फ्लोरिस्ट कहते हैं। ये सारा आप लोग याद रखिएगा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप लोग के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट है ग्रोसर, जिसको हम लोग ये ग्रोसरी का शॉप बोलते हैं, राशन का शॉप। तो one who sells tea sugar, तो वह जो है सो राशन का जितना सामान होता है जैसे कि चीनी, चाय पत्ती, ये सारे चीज़ों को बेचता है, उसे हम लोग ग्रोसर कहते हैं। नेक्स्ट है कन्फेक्शनर। तो कन्फेक्शनर जिसको हम लोग बोलते हैं हलवाई, तो one who sells sweets, toffees etcetera, वह जो मिठाइयों को बेचता है, चॉकलेट्स को बेचता है, उसे हम लोग कन्फेक्शनर कहते हैं। अब हम लोग आगे देखते हैं। During lunch hour Kali's friends had different kinds of food. Break के समय में, लंच के समय में काली के जो दोस्त थे उनके पास अलग-अलग टाइप का फूड था। Some had idli, others had mixture, a slice of bread और टू और थ्री बिस्किट्स। किसी के पास इडली था, किसी के पास mixture, a slice of bread, एक ब्रेड का एक टुकड़ा और दो तीन biscuit. Idli, mixture, bread and biscuits are food items which belongs to snacks category. Idli, mixture, bread और बिस्किट, ये सारे जितने भी खाने के व्यंजन हैं, फूड आइटम हैं, ये सारे स्नैक कैटेगरी में आते हैं, यानी कि नाश्ते में आते हैं। ये प्रॉपर मील नहीं होता है। These words are related to different themes and categories. ये ज-, ये सारे वर्ड्स अलग-अलग कैटेगरी से रिलेटेड होते हैं। एक मिनट।
Look at the following sets of words and considering its category. यहाँ पे कुछ वर्ड्स के सेट दिए हुए हैं, इसको हम लोग को देखना है और इसका कैटेगरी बताना है। अंडरलाइन द ऑड वर्ड, और इसमें से जो सबसे अलग है और इसमें से जो सबसे अलग है उसको हम लोग को अंडरलाइन करना है। तो देखते हैं। ओहो, इसमें फर्स्ट है India, Nepal, France, New York, Pakistan. तो यहाँ पे इंडिया, नेपाल, फ्रांस और पाकिस्तान है, ये एक कंट्री है और न्यूयॉर्क सिटी है, इसलिए यहाँ पे न्यूयॉर्क ऑड हो जाएगा, डिफरेंट हो जाएगा। नेक्स्ट है Sania Mirza, PV Sindhu, Salman Khan, M S Dhoni, Sachin Tendulkar. तो यहाँ पे सानिया मिर्ज़ा जो है वो टेनिस प्लेयर है, Indian tennis player. PV Sindhu है वो बैडमिंटन प्लेयर है और एम एस धोनी और सचिन तेंदुलकर क्रिकेट प्लेयर हैं। तो ये सारे जो हैं Sania Mirza, PV Sindhu, M S Dhoni, Sachin Tendulkar, ये सारे हैं सो प्लेयर हैं। और सलमान खान जो है वो है एक्टर है, तो यहाँ पे सलमान खान डिफरेंट हो जाएंगे। नेक्स्ट है tree, salt, fruit, grass, leaf. तो यहाँ पे जो ट्री, फ्रूट, ग्रास, लीफ, ये सारे ट्री से रिलेटेड है या फिर ये सारे चीज़ लिविंग चीज़ है, लिविंग थिंग है। और यहाँ पे जो साल्ट है वो नॉन लिविंग थिंग है, तो यहाँ पे साल्ट हो जाएगा ऑड। नेक्स्ट देखते हैं duster, book, black board, chart, cat. तो यहाँ पे duster, book, black board, chart, ये सारे नॉन लिविंग थिंग है और कैट है वो लिविंग थिंग है, तो यहाँ पे कैट हो जाएगा ऑड। नेक्स्ट है happy, sad, angry, pain, afraid. तो यहाँ पे हैप्पी, सैड, एंग्री और अफ्रेड ये सारी चीज़ है, ये सारे फीलिंग्स है, कोई गुस्सा है, इमोशंस है, और जो पेन है वो एक थिंग है, तो यहाँ पे पेन हो जाएगा ऑड। अब नेक्स्ट देखते हैं many interesting verbs have been used in the story, find few and write its meaning. काफ़ी सारे इंटरेस्टिंग वर्ब्स है सो स्टोरी में यूज़ किए गए हैं, इसमें से हम लोग को कुछ फाइंड करके लिखना है। तो ये सब आप खुद भी कर सकते हैं, आपको अगर दूसरा अच्छा लगता है तो आप यहाँ पे दूसरा भी फिल कर सकते हैं। यहाँ पे फर्स्ट है ट्यूम्बल। ट्यूम्बल का मतलब होता है अचानक से गिरना। सा जैसे कि जब बच्चे हैं सो जब सांप आया तो क्लासरूम में, तो जो बच्चे हैं वो कैसे मतलब हड़बड़ाने लगे और वो लोग निक-, रूम से बाहर निकलने का कोशिश कर रहे होंगे, तो वो लोग भीड़ की वजह से एक दूसरे पे कभी-कभी हो सकता है गिर गए होंगे या फिर टकरा गए होंगे, तो इसको बोलते हैं ट्यूम्बल। नेक्स्ट है साउट। साउट का मतलब होता है चिल्लाना। रिंगिंग, रिंगिंग का मतलब होता है बजना। और नेक्स्ट है विस्परिंग। विस्परिंग का मतलब होता है फुसफुसाना। हाइड मतलब छुपाना। रैन मतलब भागा।
नेक्स्ट देखते हैं, fill in the blanks with suitable verbs from the box. यहाँ पे जो ब्लैंक दिया हुआ है इसको हम लोग को फिल करना है इन सारे वर्ड से, जो जिस सेंटेंस के लिए जो सूटेबल होगा। तो फर्स्ट है the room blank of jaggery. तो यहाँ पे स्मेल हो जाएगा कि जो रूम है वो पूरा गुड़ से महक रहा है। जैगरी का मतलब होता है गुड़। नेक्स्ट है Ravi was surprised to know that he had won the first prize. Ravi है वो आश्चर्यचकित हो गया यह जानकर कि उसने फर्स्ट प्राइज जीता है, जीत गया। नेक्स्ट है he grab the snake in his right hand. उसने वह अपने राइट हैंड में सांप को पकड़ लिया, राइट हैंड से सांप को पकड़ लिया। ग्रैब्ड का मतलब होता है पकड़ना। नेक्स्ट है the children tumbled over each other in the class. जो बच्चे हैं वो एक दूसरे के ऊपर गिर गए हैं क्लास में। नेक्स्ट है Simi giggled when her brother got a scolding. Simi जो है वो हंस रही है जब उसके भाई को डांट पड़ा। नेक्स्ट है Tom and his friends grinned at one another. Tom और उसके दोस्त एक दूसरे पे हंस रहे थे। अब हम लोग आगे देखते हैं grammar section. Look at these lines from the text. Wonderful, here's a room full of rats, how brave you are. In these sentences exclamation mark is used to denote the express of a strong feeling like surprise, pleasure और एंगर। यहाँ पे जो एक्सक्लेमेशन मार्क दिख रहा है ये हम लोग को ये बताता है, एक्सप्रेस करता है स्ट्रॉन्ग फीलिंग को बताने के लिए, जैसे कि, जैसे कि सरप्राइज, प्लेजर, एंगर, ये सारे स्ट्रॉन्ग फीलिंग होते हैं। तो इन सब चीज़ों को बताने के लिए हम लोग एक्सक्लेमेटरी साइन का यूज करते हैं। ये होता है एक्सक्लेमेशन मार्क। आगे देखते हैं such sentences known as exclamatory sentences. ऐसे सेंटेंसेस को हम लोग एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस के नाम से जानते हैं। Exclamatory sentences usually express emotions, emotion और excitement and it always has an exclamation mark. जो एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस होते हैं वो इमो-, इमोशंस को और एक्साइटमेंट को बताते हैं और हम लोग इसके अंत में, सेंटेंस के अंत में एक्सक्लेमेशन मार्क को लगाते हैं। नेक्स्ट देखते हैं आगे।
Similarly there are many sentences in the story which end up interrogation mark. इसी तरह से जो स्टोरी में काफ़ी सारे ऐसे सेंटेंसेस यूज किए गए हैं जो नहीं, नहीं एक मिनट, जो इंट्रोगेशन, यहाँ पे इंट्रोगेशन मार्क होगा, जो इंट्रोगेशन मार्क से एंड होता है, ऐसे वाले साइन को हम लोग इंट्रोगेशन मार्क बोलते हैं। तो जैसे कि इसका एग्जांपल है, why did you get so scared, तुम इतना डर क्यों गई। Suppose someone ask what I have brought, ऐसा मान लो कि अगर कोई मेरे से पूछ ले कि तुम क्या लाए हो। Such sentences are known as interrogative sentences. ऐसे सेंटेंसेस को हम लोग इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस बोलते हैं। इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस जनरली क्वेश्चन पूछने के लिए यूज किया जाता है। An interrogative sentences is a type of sentences that ask a question and ends with a question mark. जो इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस होते हैं वो सेंटेंस का टाइप है जो, जो, जो है सो क्वेश्चन पूछने के लिए यूज होता है और यह हमेशा है सो क्वेश्चन मार्क के साथ ख़त्म होता है, एंड होता है। Use the words given below to make your own interrogative sentences. यहाँ पे कुछ वर्ड्स दिए हुए हैं जिससे हम लोग को इंट्रोगेटिव सेंटेंस बनाना है। जैसे कि यहाँ पे एक एग्जांपल दिया हुआ rat snake, तो यहाँ पे rat snake से बनाया हुआ है। Have you seen a rat snake, क्या आपने एक धमनवा सांप देखा है। तो उसी तरह से यहाँ पे और सेंटेंस बना हुआ है, आप लोग अपने हिसाब से दूसरा भी बना सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे हिट है तो why you hit him, तुमने उसे क्यों मारा। नेक्स्ट है birthday, is your birthday today, क्या तुम्हारा आज बर्थडे है। Next like, do you like him, क्या तुम उसे पसंद करते हो। नेक्स्ट है where, where are you going, तुम कहाँ जा रहे हो। School, how you go to school, तुम स्कूल कैसे जा, जाते हो, बाइक से, साइकिल से, कमेंट में बताइएगा। नेक्स्ट है now write exclamatory sentences by using the words given below. अब हम लोग को कुछ एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस बनाना है इन सारे वर्ड्स से। जैसे कि यहाँ पे एक फ-, यहाँ पे फर्स्ट है, जैसे यहाँ पे पहला बनाया हुआ save, please save me I am stuck, please मुझे बचाओ मैं अटक गया हूँ, स्टक हो गया हूँ। नेक्स्ट है ग्रेट, ग्रेट जॉब, इस तरह से हम लोग बोलते हैं ना, great job, good job. Next है wow, wow that was amazing, wow यह अमेजिंग है, प्यारा है, अद्भुत है। Next oh, oh I love this song. Next, next है no, oh no I forget my keys. तो उसी तरह से यहाँ पे अब आगे है। तो I hope कि ये वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल होगा। अगर अच्छा लगा हो तो आप लोग कमेंट भी कर सकते हैं। और thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में हम लोग।